संतुनिट हाकवड जी साथी सभी अतितियों मानियेक सुबेंदु अधकारी नेता अपरुतिपौक्ष्य भेष्ण reminds कि इस सुकांतौ मजूउदार इस सौमित्रो खान आप सभी की भी उपस्तिती का मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ अपने अग्रजों एवर मादर्निय का वंदन अबनंदन एक गौरब का विशय है और उसी परंपरा के साथ आगे बढ़ते हुए मैं केंद्रिय राज्यमंत्री श्री सान्दू ठाकुर जी से निवेदन करू आगे की वो अंगवस्त्र और इस्प्रती जन्न से अधर्निय मुख्यतिति मानिय प्रदान मंत्री मौहदय का स्वागत करें संमान करें पुने केंद्रिय राज्यमंत्री श्री शान्तू ठाकुर जी से निवेदन कीवे स्वागत उद्भोदन दे भारत माताकी नमस्कार बिशेल लोकोप्रियों नेता आधुनिक भारतेर विकाश पुरुष भारत बोष्षे जशोशी प्रदान मंत्री आधर्दिय श्री नरेंडर मोधीजी पोश्ची मंगेर पुर्णो भूमिते समग्रो पुष्ची मंगो बाशीर पोखो थेके जाने हार्दीक अभिनोंदों अशुशागतम आज हुगली जेलार आरामबागे अनुस्ठीतो भारतेर एई विकाश महत्षबेर मंचे उपविश्चो भारत बश्चे जसर्शी प्रधान मंत्री माननिय श्री नरेंडरोदार दामधस मदीजी पोश्ची मंगेर महा महिम राज्यपाल डग्टर सी भी आनन्द बोश्ची माननिय पोश्ची मंगेर बिरोधी दलोनेता श्री सुबेंदो अधिकारी जी मानोनिय सांग्षद स्री सुकांतो मजुम्दार्जी मानोनिय सांग्षद स्री सोमित्र खांजी सकोल जनो प्रोतिनी धी केंद्रियो सरकारो राज्जु सरकारे बिभिन्न अधिकारिक गन सन्मानितो अतिती बिन्दो मीडिया बंदुगन शकल भद्रो महदय ओ मात्री मोंडोली पोश्चिम मंगो भारतेर एक्टी सम्रिद्धो समस्कितिक और शायतिक ओईतिज्जे परिपुन्नो विशिष्टो राज्जो प्रक्खातो कोभी रोबिनो आठ्ठाकूर एबों साधिनाता संग्रामी समाप्रशाद मोखपाद्दायर मतो विशिष्टो ब्यक्ति बर्गो एई पोश्चिम मंगेर गठोनेर गुरुत्त पुन्नो भुमिका पालोन कोरे छिलें एखानका राज्णोईतिको समस्कतिक पेखा पटे आमादेर मानोनियो प्रधानमंत्री श्री नरेंडरो दामदर्दास मदी जी पोती आमार आंतोरी कितक गोता जानाई जे एई उपलक्खे तार आगामी उपस्तितितिर माध्धमे शाथाजार दूशो कोडिटागार प्रस्तोरे स्थापन करवेन। कलकाता पश्चिम मंगे राजधानी भारोतेर एकटी विशिष्टो सहर हिशेवे दाडियरोय चे एटी तार नोदी बंदरे जोनो विख्खातो जा स्रेश्टत्तेर प्रतिक शरकारी भावे सामाप्रसाद मोखार जी बंदर नामे परिचित कलकाता बंदर भारोतेर प्राचिन्तम एबं नेत्रिय स्थानियो बंदर गुलीर मध्धे एक्टी एर सम्रित दितियार भारोतियो बानिज्यो व्याप्षार पाशापासी उल्लेक जोग्गो राजनोईतिको सामाजीक उन्नावनेर साथे जोरितो आज पस्चिम मंगेर प् प्रकल्पेर उद्बदन हच्छे एई प्रकल्प गुलीर समस्ट्री गतवाबे अनुमानिक एकाजार कोईटा का आमादेर अटल पोतिस्ष्रुतीर उज्जल उधाहरो निशर बेदारिये आछे एई प्रकल्प गुलीर मध्धे आमादेर एर मध्धे कोनो संदेहों नेई जे माननियों मोदीजीर गारांटी गारीर माध्धो में आस्थेगे किछु बचोर आगे पीएम गोतिशक्ती मास्टर प्लान पोर्ट, रोड, जलमार्ग, रेलोए सेक्टरे विकास होच्छे एई प्रसंग्षनियों कितित्तेर पाशा पाशी, आमी पश्चिम्मंगेर जलोपत सेक्टर उल्लेक जोग्गो अग्रोगोती तुले धोर्ते पेरे गोर्भितो जलमार्ग विकास प्रकल्प एबंग सागर्माला कर्मोशुचिर मतो उद्धोग गुली सुधु, ओईतिज ओईतिज्यो भाही जलोपतेर रूट गुलीके पुनरोज्जुवितो करेनी बरों ब्याफ्षा बानिज्यो पर्जोटों एबंग नोतुन पद गुलीके आगाम खुले दिये छे, आमादे राज्ये समस्किती ओईतिज्येर सम्रिद्धो टाम्प्रेडीज उत्पादों कर रूपी मुल्लेर बासोट्टिटी प्रकल्पो सागर्माला कर्मसुची ओधिने पोस्चिम्मंगेर 6,300 कोडिटाका नावा होये छे, आमनकी कार्गो, ट्राफिक गतो नॉय बचोरे उल्लेक जोग्ग बिद्धी पिये छे, दुहाजार तेईस सालेर अर्थबर्स एटी आक 26 मिलियान मेट्रिक टन टने पोचे छिलो, जा चोद्धो सालेर अर्थबचरेर सुधू सोलोमिनियान मिलियान टन छिलो, आज इग अईतिहासिक उच्छबे विकोषितो भारोत विकास, विकोषितो बांगलार, विशेष, लोकोप्रियो जनोनायोक, जनोनेता, विकोषितो पुरूश अदर्नी और अरेनरो दामदर मोदी जी नेतरित्य आमरा मोदी जी गैरांटी स्वंगे एक नोतुन बांगला गोड़े तोला रोंगी कार कोरची, एबोंग शकोल के आमार धन्नवाद जनिये, आमारे इबोक्तोब विकानिशेश कुलाम धन्नवाद जाहिन. बहुत बहुत धन्यवाद सर, आज़ादी के अमरत काल की स्पावन बेला में परम आदर्निये मानिये प्रधान मंत्री जी द्वरा देश के विकास और प्रगती में उत्रस्ता के जो नवीन पैमाने निर्मित किये जा रहे हैं, उसी कड़ी में एक और मील का पत्थर है यह स आदर्निये प्रधान मंत्री जी से साधर एवं समने निवेदन कि वे रिमोट बटन दवा कर आज की इन नौ पर योजनाओं का सिलान्यास, लोकारपन और शुभारंब करें प्रधान मंत्री जी की प्रेणा एवं दिशान निर्देशन में सभी विवाग देश के सतत्विकास में अपना बहुमूली योगदान दे रहे हैं आर्थिक विकास और नवीनी करण के मिलन की अवधारना को मूर्त रूप देने के लिए आज उद्गाति ठोई परियोजनाओं के मुख्य बिंदू एक छोटे चलचित्र के माध्यम से आप सभी के अवलोग कनेतू पश्चिम बंगाल के समग्द्र विकास के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतरित्व में केंद्र सरकार में सतक प्रयास किये हैं पीते दस वर्षों में पश्चिम बंगाल में मोदी सरकार द्वारा रेल, रोड, मॉटर वेज, शिपिंग, पेट्रोलियम विभागों समेत वर्ल्ड क्लास इंफ्रस्ट्रक्चर के निर्मान में किया गया है अभूत पूर्व निवेश और कार पश्चिम बंगाल के लोगों की बेहतर भविश्य के लिए और आधुनिक पश्चिम बंगाल के निर्मान के लिए मोदी सरकार कृत संकल्प है और ये है मोदी जी की कैरेंटी इसी कड़ी में प्रधानमंत्री शुपित रेद्र बोदी जी आज पश्चिम मंगाल को देने जा रहे हैं साथ हजार करोड रुपे से अधिक की विकास पर्यूजनाओं की सौगार और आज जब देश में कनेक्टिविटी बढ़ रही है रेलवे, हाइवे, आईवे, वाटरवे, आधुनिक हो रहे हैं तो इससे इज अब ट्राइवेल भी उतना ही बढ़ रहा है इसका बड़ा लाब बंगाल के लोगों को भी मिल रहा है माननीय प्रधानमंत्री जी आज पेट्रोलियम सेक्टर की दो परियोच नाओं का उधगाटन कर रहे है इनमें शामिल है खड़गपुर में बॉट्लिंग प्लांट इससे खड़गपुर के आसपास के क्षेत्रों में LPG की सुगम आपूर्ती हो सकेगी हल्दिया परोनी क्रूड ओयल पाइपलाइग इससे परोनी, बोंगाई गाओं और गोहाटी रिफाइनरी तक कच्चे तेल की सुरक्षत और किफायती तरीके से आपूर्ती होगी सुनिश्चत साथी पश्चिम मंगाल में नमामी गंगे मिशन के अंदरगत हावडा, बाली, तथा कमरहाटी और बारानगर में इंटरसेप्शन और डाइवर्जन, आई एन डी एवं सीविच ट्रीप्मेंट प्लांट का उधगाटन होने से हुगली नदी और गंगा नदी का प्रदूशन कम होगा साथ ही, आज हल्दिया डॉक कम्पलेक्स की ओईल जेटीज पर फायर फाइटिंग सिस्टम और तीसरी रेल माउंटेट की क्रेन आर एम क्यूसी का उधगाटन होने से आग लगने जैसी दुरघटाओं का खत्रा टाला जा सकेगा वहीं रेल माउंटेट की क्रेन से कारगो और कंटीना हैंडलिंग शमता में वृत्धी होगी इसके अलावा, कोल कता डॉक सिस्टम की अलग-अलग बर्थों में सुविधाओं को उन्नत करने और कारगो हैंडलिंग को आधुनिक बनाने के लिए विभिन्द परियोजनाओं का किया जा रहा है शिलान्यास इसके साथी पश्चिम बंगाल में रेल कनेक्टिविटी को मस्बूत करने वाली भारतीय रेल की तीन परियोजनाओं का आज राष्ट को समर्पण किया जा रहा है इन में शामिल है सोंडालिया चमपापकूर रेल खंड का दोहरी करन डानकुनी भट्टानगर बाल्टी कुरी रेल खंड का दोहरी करन और जार ग्राम सलगा जारी रेल खंड पर नवनिर्मित तीसरी रेल लाएंग इन परियोजनाओं से पश्चिम बंगाल में कनेक्टिविटी होगी सुधरिड एवम राज्य के लोगों को मिलेगी लपीजी स्वच जल एवम उन्नत सुवरिज निस्तारण की सुविधा और इसके साथ ही सिद्ध होगा विक्सित पश्चिम बंगाल विक्सित भारत का संक विकास की इन सुंदर जलकियों के लिए बहुत धन्यवाद अब मैं हमारे आधर्णिय प्रिधान मंत्री श्री नरेंद मोदी जी जो देशी नई वरन विश्व पटल पर भी अपने दूर दर्शी नेतृत के लिए जाने जाते हैं एवम जिनको सुनना अपने आप में एक स अभागे का विश्य होता है उनसे सादर एवम सबने निवेदन करता हूं इस पावन बेला में हम सभी को संबोधित करें तारकेश्वर महदेव की जाए तारकबं बॉलबं पस्चिम मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोश जी केंद्रिय मंत्रि मंडल में बेर सहयोगी सांतनु ठाकूर जी पस्चिम मंगाल विदान सभा में नेता विपक्ष स्वेंदु अधिकारी जी सांसद अपुपापदार जी सुकांता मजबदार जी सौमित्र खान जी अन्य महनुभाव देवी और सजनो 21 वी सदी का भारत तेज गती से आगे बढ़ रहा है हम सभी ने मिलकर 2047 तक विक्सित भारत बनाने का लक्ष ताय किया है देश का गरीब किसान महला और युवा ये देश की प्रात्विक्ता है हमने निरंतर गरीब कल्याण से जुदे कदम उठाए है जिसका परणाम आज दुनिया देख रही है बीते दस वर्सों में देश के 25 करोड लोग गरीबी से बहार निकले है ये दिखाता है कि हमारी सरकार की दीशा सही है नीतिया सही है निने सही है और उसका मूल करण नियत सही है साथियों आज यहाँ पस्रिम मंगाल के विकास के लिए साथ हजार करोड रुपिय से जादा के प्रोजेक्ट उसका उत्हाटन और सिलान्यास हुआ है इनमें रेल, पॉर्ट, पेट्रोलियम और जल सक्ति से जुड़ी परियोजना ये शामील है हमारा प्रयास है कि पस्चिम मंगाल में रेलिवे का आधुन करण उसी रफ्तार से हो जैसे देश के दूसरे हिस्सों में हो रहा है आज जिन परियोजनाओं का लोकारपन हुआ है उनमें जाडग्राम, सलगाजरी, तीसरी लाइन से रेल परिवहन और बहतर होगा इसे इक छेत्र के उद्योगों और परियत्रन को बढ़ावा मिलेगा सौंडलिया, चंपापुकुर और डानकुनी, बटनगर, बाल्ती कुटी रेल रूट इस पर दहरी कर्ण भी किया गया है इसे उस रूट पर ट्रेनों की आवाजा ही बहतर होगी भविश की जर्वंतों को ध्यान मा रखतर शामा प्रसाद मुखर जी पौट और इससे जुड़ी तीन और योजनाओं का विस्तार किया जा रहा है इस पर भी केंद्र सरकार एक हजार करोड रुपिय से ज़्यादा खर्च करने जा रही है साथियों भारत ने दुनिया को दिखाया कि परिया वरण के साथ तालमेल बिठाकर भिकास कैसे किया जा सकता है हल्दिया से बरोणी तक पांसो किलोमेटर से ज़्यादा लंबी क्रूड ओइल की पाइक प्लाइन इसका उधारन है इसके जरिये क्रूड ओइल को चार राज्यों बिहार जार्खन ओडिसा और पस्टिम मंगाल से होते हुए तीन अलग अलग रिफाइनरी तक पहुँचाए जाएगा इससे खर्च भी कम होगा और परियाबन सुरक्षा से जुड़ी चिंताए भी कम होगी आज जो पस्टिम मेदनिपूर में एलपीजी बॉटलिंग प्लांट शुरू हुआ है उसका लाप साथ जिलों को होगा इसे यहाँ एलपीजी के मांग को पूरा करने में मदद मिलेगी और साथ साथ नवजवानों के लिए रोजगार के अनेक नए आउसर भी बनेंगे आज भूगली नदी के प्रदूशन को कम करने के उद्देश से सिवेज ट्रिट्मेंट प्रांट को भी शुरू किया जा रहा है इसका भी फाइदा हावडा कमरहाटी और बारानगर के एक शेत्र में रहने वाले लाखों लोगों को होगा साथियों किसी भी राज्य में इंफ्रास्ट्रक्चर का एक प्रोजेक्ट शुरू होता है तो वहां के लोगों के लिए आगे बढ़ने के कई रास्ते तयार हो जाते हैं भारत सरकार ने इस साल पस्चिम मंगाल में रेलवे के विकास के लिए 13,000 करोड रुपिय से जादा का बजट दिया है 13,000 करोड ये रासी 2014 से पहले की तुलना में तीन गुना से भी अधिक है हमारा प्रयास है कि हां रेल लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन यात्री सुविधाओं का विस्तार और रेलवे स्टेशनों का पुनरविकास तेज गती से हो पिछले दस वर्सों में पस्चिम मंगाल में वर्सों से रुके पड़े कई रेलवे प्रोजेक्ट्स पूरे हुए हैं दस सान में बंगाल के थ्री थाउजन किलोमेटर से जादा रेलवे ट्रेक का इलेक्ट्रिफिकेशन किया गया है अम्रुद भारत स्टेशन योजना के तहत पस्चिम मंगाल के करीब करीब 100 रेलवे स्टेशन अब कलपरा किजिए एक साथ 100 रेलवे स्टेशन का पुनर विकास किया जा रहा है तारकेश्वर रेलवे स्टेशन को भी अम्रिज स्टेशन के रुप में विक्सित किया गया है पिछले दस वर्सों बें पश्चिम मंगाल में 150 से ज़्यादा नई ट्रेन सेवाएं शुरू की गई है पांच नई बंदे भारत एक्सप्रेस बंगाल के लोगों को रेल यात्रा का बिलकुल नया अनुभव करा रही है साथियों मुझे विश्वास है कि पश्चिम बंगाल के लोगों के सहयोग से हम विक्सित भारत का संकल्प भी पूरा करेंगे एक बार फिर बंगाल के लोगों को आज की परियोजनाओं के लिए मैं बहुत बहुत बदाई देता हूं यह सरकारी कारकरम अब यहां समाप्त होगा और मैं दस मिनिट के भीतर भीतर खुले मैदान में जा रहा हूं खुले मैदान का मजा भी कुछ और होता है बहुत सारी बाते आज मुझे कहनी है लेकिन उस मंच पर कहूंगा लेकिन विकास के इन सारी योजनाओं के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और बाहर बहुत लोग इंतिजार कर रहे हैं मैं आपसे बिजाय लेता हूं नमस्कार कोटी कोटी दन्यवाद सर आपके बहुमूले विचार हमारे लिए उत्प्रेण और पत्प्रदर्शक का काम करते रहेंगे हमारा विश्वास है आपके मर्द दर्शन में हम विक्सित भारत के संकल्प की सिद्धी की और अगसर है और कारिक्रम के अंत में आदर्निये मुख्यतिती महोदे को साधर धन्यवाद अपने बहुमूले